डियर स्टूडेंट्स, समर वेकेशन के बाद एक बार फिर स्वागत है आप सभी का CITY MONTESSORI SCHOOL SIWAN के इस यूट्यूब चैनल पर आज के बायोलॉजी क्लास में, जिसमें मैं आप सभी के लिए Class-10 BTC के लिए एक बेहद ही खास टॉपिक लेकर के उपस्थित हूं, जिसका शीर्षक है जंतुओं में पोषण। तो आइए आज का वीडियो लेक्चर स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि जंतुओं में पोषण कैसे होता है। देखिए, जंतुओं के बारे में हम जानते हैं कि सभी जंतु परपोषी होते हैं, यानी कि सभी जंतु अपने भोजन के लिए दूसरे जीवों पर निर्भर करते हैं, चाहे वो जीव पौधा हो या फिर जंतु हो, ठीक है, यानी कि जो है वो एनिमल हो। अब दूसरी बात ये है कि ये जितने भी जंतु हैं जो कि परपोषी हैं, वो एक्चुअली या तो मृतजीवी होते हैं या तो परजीवी होते हैं, नहीं तो प्राणी संपोषी होते हैं। अब देखिए, विभिन्न प्रकार के जो प्राणी संपोषी जंतु होते हैं उनके अंदर में भोजन का अंतर्ग्रहण जो है वो अलग-अलग तरीके से होता है, अलग-अलग प्रकार से होता है। तो अब जो है, चूँकि हम लोग भी प्राणी संपोषी जंतु ही हैं, तो इसलिए सबसे पहले प्राणी संपोषी जो पोषण होता है, विधि होता है, वो प्राणी संपोषण विधि को हम लोग जो है पढ़ेंगे। सबसे सिंपल जो जंतु होता है उससे स्टार्ट करके धीरे-धीरे कॉम्प्लेक्स करते जाएंगे और फिर हम लोग अंततः पढ़ेंगे मनुष्य के अंदर में। तो चलिए, सबसे जो सिंपल एक जंतु है, सरल जीव है, उसमें हम लोग स्टडी करते हैं कि किस प्रकार से प्राणी संपोषी पोषण होता है, ठीक है। तो हम सबसे पहले जानेंगे अमीबा के अंदर में कि कैसे प्राणी संपोषी पोषण होता है। चूँकि अमीबा जो होता है वो एक सरल प्राणी संपोषी जीव होता है, जो कि अगर बात करूँ तो एक कोशिकीय होता है और उसका जो शरीर होता है वो किसी खास आकृति का नहीं बल्कि वो अनिश्चित आकृति का होता है। कारण क्या है? कारण ये है कि इसके शरीर पर जो है कुटपाद बनते हैं और बिगड़ते हैं, जिसकी वजह से कि इसका जो रचना है, इसके शरीर का जो आकृति होता है वो हर पल हर क्षण बदलते रहता है। दूसरी बात कि ये रहता कहाँ है, तो ये जो है मृदुल जल में रहता है, यानी कि जो है मीठे पानी में रहता है, ताज़ा पानी में रहता है, या कह सकते हैं कि फ्रेश वाटर में रहता है। तो अब जानते हैं कि इसका भोजन क्या होता है। इसका भोजन जो होता है वो शैवाल के छोटे-छोटे टुकड़े हो सकते हैं, बैक्टीरिया हो सकता है या फिर डायटम हो सकता है। इस प्रकार के कुछ और भी जो है एक कोशिकीय जीव और इसके अलावा जो है मृत कार्बनिक पदार्थ के छोटे-छोटे टुकड़े भी हो सकते हैं। तो ये तो आपने जाना कि अमीबा क्या होता है, अमीबा का भोजन क्या होता है। अब जानते हैं कि इसके अंदर में पोषण होता क्या है। जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि अमीबा जो होता है वो एक सरल प्राणी संपोषी जीव होता है, यानी कि इसमें भी जो है हम ही लोगों की तरह वो सारी प्रक्रियाएँ होंगी जिसके तहत कि पोषण कंप्लीट होता है। यानी कि सबसे पहले ये क्या करेगा, तो अमीबा जो है अंतर्ग्रहण करेगा, भोजन को अपने शरीर के अंदर में लेगा, लेने के बाद से उसको डाइजेशन यानी कि जो है उसका पाचन करेगा, और पाचन के बाद से अवशोषण करेगा, अवशोषण के बाद से स्वांगीकरण, और फिर जो अनडाइजेस्टेड फूड होता है, अन अनपचा जो भोजन रह जाता है जो कि नहीं पचा हुआ है, तो उसको ये बाहर करते हैं, यानी कि उसको बोलते हैं हम लोग बहिष्करण। ठीक है, तो कुल मिलाकर के जो पांच स्टेप होता है एक प्राणी संपोषण विधि का, ठीक है, तो वो पांचों ही प्रक्रियाएं जो है अमीबा के अंदर में कंप्लीट होता है। अब एक इम्पोर्टेंट बात, सॉरी, एक इम्पोर्टेंट बात ये ध्यान रखिए कि अमीबा के अंदर में जो है मुख के जैसा कोई निश्चित स्थान नहीं होता है जहाँ से कि वो अपना भोजन ग्रहण करे। तो इस कारण से ये अपने शरीर के सतह के किसी भी एक स्थान से भोजन का अंतर्ग्रहण कर सकता है। ठीक है, अब जानते हैं कि कैसे इसका अंतर्ग्रहण होता है। देखिए होता क्या है, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये जो है एक अमीबा हो गया, ओके। अब ये अमीबा क्या होता है कि किसी एक अपने फूड के ग्रेन यानी कि खाद्य के कण के पास में जैसे ही आता है तो इसके शरीर में जो है सेंस होता है कि इसके पास में जो है भोजन है, और फिर इसके वजह से क्या होता है कि ये भोजन के चारों तरफ जो है कुटपाद बनाने लगता है, यानी कि जो है अपने सेल मेम्ब्रेन को उस भोजन के चारों तरफ में बढ़ाने लगता है और अंततः कुटपाद दो ठो बनाता है, और उन्हीं के उन्हीं दोनों कुटपादों के सहायता से क्या करता है कि भोजन को घेर लेता है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पे कुटपाद दो ठो बनाया हुआ है और भोजन को घेर लिया। अब धीरे धीरे क्या होता है कि ये दोनों ही जो कुटपाद है ना, इनको आपस में ला करके जोड़ देता है सेल मेम्ब्रेन को, और इस तरीके से क्या होता है कि इसका सेल मेम्ब्रेन का एक भाग तो बाहर की तरफ से इसके शरीर का बाहरी आवरण बना लेता है, जबकि सेल मेम्ब्रेन का कुछ हिस्सा जो होता है वो एक पाउच के जैसा स्ट्रक्चर बना करके उसी में पानी सहित वो जो उसका फूड है अमीबा का, उसको एक पाउच के अंदर में लेता है, जिसको को बोलते हैं मतलब भोजन रस्थानी या फिर कह सकते हैं फूड वैक्यूल। अब क्या होता है तो इसके बॉडी के अंदर में जो लाइसोसोम होता है उसमें से कुछ डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रीट होते हैं, और फिर ये जो फूड वैक्यूल के अंदर में फूड है वो डाइजेस्ट होता है। अब जब ये डाइजेस्ट हो जाता है तो उसमें से जो भी डाइजेस्टेड न्यूट्रिएंट्स हैं, पोषक तत्व हैं, उनको अमीबा जो है अपने सेल के अंदर में एब्जॉर्ब करता है, और एब्जॉर्ब यानी कि अवशोषित करता है, और अवशोषित करने के बाद से उसका उपयोग करता है अपने शरीर की वृद्धि के लिए, अपने शरीर अपना जो है संख्या बढ़ाने के लिए, या फिर दूसरे चीज़ों के लिए, जैसे कि रिपेयर हो गया, ठीक है, जैसे कि अपना विकास हो गया, ठीक है। तो इन सभी कार्यों में वो अपना उपयोग करता है पोषक तत्वों का, और भोजन का जो भाग अनपचा रह जाता है यानी कि नहीं पच पाता है उसको जो है वो, चूँकि इसके शरीर पर जिस प्रकार से भोजन को ग्रहण करने के लिए कोई खास अंग नहीं था, उसी प्रकार से अन्न जो पचा हुआ भोजन है, सॉरी जो बिना पचा हुआ भोजन है उसको बाहर निकालने के लिए भी कोई स्थान नहीं होता है। इस वजह से क्या करता है कि अमीबा अपने शरीर के जो ऊपर का सतह है यानी कि सेल मेम्ब्रेन है उसके किसी भी एक हिस्से से छोटा सा छिद्र करता है और उसी छिद्र से बाहर निकाल देता है। तो इस प्रकार से आपने देखा कि अमीबा के अंदर में कैसे पोषण होता है। कल मैं आप सभी को बताऊंगा कि पैरामीशियम के अंदर में कैसे पोषण होता है। थोड़ा सा का अंतर है, हालांकि दोनों ही का अगर मैं बात करूं तो दोनों ही प्राणी संपोषी जीव हैं, दोनों ही सरल जीव हैं और दोनों ही जो है मृदुल जलीय जीव हैं। फिर भी थोड़ा बहुत डिफरेंस है और ये डिफरेंस क्या है ये आप लोग कल जानिएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को अमीबा के बारे में अच्छा से जानकारी प्राप्त हुआ है, आप पूरी तरह से समझ पाए होंगे कि कैसे जो है अमीबा के अंदर में पोषण होता है और कैसे जो है ये एक प्राणी संपोषी जीव है। So thank you very much.